ओटीटी पर एक तमिल फिल्म रिलीज हुई है जिसका नाम है raayan। इस फिल्म के लीड रोल में आपको नजर में आएंगे dhanush और इस फिल्म के जो डायरेक्टर है वो dhanush खुद ही है। अब क्या ये फिल्म आपको पसंद आती है या नहीं, ये जानने के लिए आप ये वीडियो में शुरुआत से लेकर अंत तक बने रहिए। फिल्म की कहानी की अगर हम बात करें तो raayan की फैमिली में उसके दो भाई हैं और एक बहन है दुर्गा। वो सभी से बेइंतहा मोहब्बत करता है और वो उनके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। ऐसे में उनके भाइयों से कुछ गलती हो जाती है और गैंगस्टर उनके पीछे पड़ जाते हैं। ऐसे में वहाँ पे क्या-क्या उथल-पत्ती मचती है और dhanush किस प्रकार से उनको बचाने में लग जाते हैं, ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों इस फिल्म का रिव्यू मैं आपके लिए एक लाइन में करना चाहूँ तो मैं इतना ही कहूँगा कि मैंने फिल्म के बारे में ज़्यादा नहीं सुना था, इवन मैंने इसका ट्रेलर तक नहीं देखा था। मुझे बहुत ही कम उम्मीद थी फिल्म से, लेकिन फिल्म सच में इंटरेस्टिंग है, देखने में मज़ा आ गया। खास करके जो फिल्म का फर्स्ट हाफ है वो आउटस्टैंडिंग है। जिस प्रकार से फिल्म का फर्स्ट हाफ बिल्डअप लेता है, कैरेक्टर को जिस प्रकार से हमारे सामने प्रेजेंट करता है, वो देखने में सबसे ज़्यादा मज़ा आ गया। खास करके dhanush की पर्सनालिटी को जिस प्रकार से हमारे सामने दिखाया है वो सच में आउटस्टैंडिंग था। उनको देख के यही लग रहा था कि भाई ये अकेला बंदा सामने अगर सौ लोग भी होंगे वो सौ के सौ लोगों पे ये भारी पड़ जाएगा। इतनी ज़बरदस्त तरीके से उनकी पर्सनालिटी को दिखाया है। तो फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो आउटस्टैंडिंग है। फिल्म का जो सेकंड हाफ है वो मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं आया, हालांकि डिसअपॉइंट नहीं करता, लेकिन कहानी के साथ वो कहीं ना कहीं बैठ नहीं पा रहा था, मिल नहीं रहा था। ऐसा ही लग रहा था कि सेकंड हाफ में कहानी उथल-पुथल हो गई है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो फिल्म की कहानी एक बार देखी जा सकती है और फिल्म में सबसे ज़्यादा मज़ा आता है इसके एक्शन सीक्वेंसेस में, इसकी कहानी में। इसके जो एक्शन सीक्वेंसेस है वो ज़बरदस्त है, ब्रूटल है। खास करके गले में जो मारते हैं, माथे पे मारते हैं, वो साफ-साफ तौर पे आपको दिखाया है। कुछ कुछ एक्शन सीक्वेंसेस रात के तौर पे दिखाए गए हैं और रात में उतना ज़्यादा अंधेरा होता है कि उसको अच्छे से हम देख नहीं पाते, तो वहाँ पे एक्शन का उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता। लेकिन दिन के जो एक्शन दिखाए हैं वो सच में ज़बरदस्त है, आउटस्टैंडिंग है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो dhanush का परफॉर्मेंस आपको सबसे ज़्यादा पसंद आता है। पूरी फिल्म हालांकि उनके कंधों पर ही थी और हमें उनके अलावा कोई भी कैरेक्टर उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता। पूरी फिल्म में वो इतने पतली सी उनकी बॉडी होती है, शांत स्वभाव होता है, गुस्से से बात भी नहीं करते, लेकिन ऐसा लगता है कि यार ये अकेला बंदा सामने वाले पे भारी पड़ रहा है और सब लोग ऐसे डरते थे उनसे कि देखने में सच में मज़ा आता है और हमें ये विश्वास हो जाता है कि यार dhanush उन सब पे भारी पड़ेगा ही पड़ेगा और जिस प्रकार से वो मारता है सबको वो देखने में सबसे ज़्यादा मज़ा आ रहा था। तो फिल्म का जो परफॉर्मेंस है dhanush का वो सबसे ज़्यादा आपको पसंद आता है। अंत में बस मैं इतना ही कहूँगा कि फिल्म की जो कहानी है वो रूटीन कहानी है, कहानी में कुछ भी नयापन नहीं है, लेकिन फिल्म में जिस प्रकार से कहानी में चित्रण किया गया है, कैरेक्टर को जिस प्रकार से हमारे सामने प्रेजेंट किया गया है और dhanush का परफॉर्मेंस अगर आपको देखना है तो ये फिल्म आपके लिए परफेक्ट चॉइस है। ये फिल्म आपको अमेजन प्राइम वीडियो पर हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी और इसकी जो हिंदी डबिंग है वो भी अच्छी हुई है। खास करके जो तमिल के डायलॉग्स है उसको चेंज नहीं किया गया है। उनके जो नाम है, जिस प्रकार से दुकान के नाम है, जिस जो भी चीज़ें हैं वो एज it is film में दिखाई गई है, तो वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई। ये फिल्म की जो लेंथ है वो ढाई घंटे के आसपास है। मैं इस फिल्म को दूंगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री।